Friends, welcome to my channel Medihut and आज हम बात करने वाले हैं एक कॉम्बिनेशन ड्रग के बारे में जिसके अंदर BILASTINE पाया जाता है एंड montlukast पाया जाता है। आज सब कुछ जानेंगे हम इसके बारे में, क्या इसके यूज़ हैं, क्या मोड ऑफ एक्शन है, क्या डोज है एंड क्या साइड इफेक्ट है, सब कुछ जानेंगे आज हम इस वीडियो में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड वीडियो को लाइक कर लें। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें क्योंकि आप में से ही 85% लोग ऐसे हैं जो वीडियो को तो देखते हैं पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। जो ये BILASTINE एंड montlukast का कॉम्बिनेशन आता है ये आपको सिरप और टैबलेट दोनों ही फॉर्म में अवेलेबल हो जाता है। तो आज हम बात हम दोनों ही बारे में करेंगे। तो इसका जो इसके अंदर BILASTINE पाया जाता है, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इसके अंदर मोड ऑफ एक्शन क्या होता है, यानी जो इसके अंदर BILASTINE पाया जाता है इसका काम क्या होता है। तो ये क्या करता है हमारे शरीर के अंदर, जो पहले मैं आपको इस चीज़ बताता हूँ, BILASTINE जो होता है ये एंटी हिस्टामिक क्लास की दवा होती है। ये करती है अगर हमारे शरीर के अंदर किसी भी प्रकार की एलर्जी हो रही है या ईचिंगनेस हो रही है या आँख से पानी बह रहा है या आँख में लालपन है, उन सब समस्याओं में क्या होता है हमारे शरीर में एक हिस्टामिन एक केमिकल सब्सटेंस होता है जो हमारी बॉडी से रिलीज़ होने लगता है और हमें इन समस्याओं को देखना पड़ता है। तो BILASTINE क्या करता है, ये उनको जाकर जो हिस्टामिन हमारे शरीर में से रिलीज़ हो रहा है ये इसको जाकर ब्लॉक कर देता है, जिससे हमारे शरीर में ईचिंगनेस या आँख में जो पानी आ रहा है या रेडनेस है उन सबको कम कर देता है। और इसके अंदर जो montlukast पाया जाता है इसका क्या यूज़ होता है, तो इसका ज़्यादातर डॉक्टर जो है asthma वाले पेशेंटों के अंदर करता है। asthma वाले पेशेंट के अंदर जैसे asthma वाले पेशेंट जो होते हैं उनको सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है या ढंग से सांस नहीं ले पा रहे हैं, तो उन समस्याओं में इसका यूज़ हम कर सकते हैं। या इसका montlukast का यूज़ जो है सीजनल एलर्जी में भी किया जाता है। सीजनल एलर्जी यानी होता क्या है, जैसे कि गर्मी से ठंड की तरफ चलते हैं या ठंड से गर्मी की तरफ चलते हैं, तो होता क्या है उस टाइम पे मौसम चेंज होता है, तो उस स्थिति में क्या होता है बच्चों को ईचिंगनेस होती है या नाक से पानी बह रहा है या सीधी सीधी भाषा में बोल सकते हैं नज़ला जुकाम वगैरह या खांसी हो रही है, उन सब समस्याओं में बच्चे को हम ये दे सकते हैं। अगर हम बात करें BILASTINE एंड montlukast के प्रॉपर यूज़ के बारे में कि इसका यूज़ डॉक्टर किन परिस्थितियों में करता ही है, तो इनका ज़्यादातर हम यूज़ जो है एलर्जी कंडीशन में करते हैं या सीजनल एलर्जी में करते हैं। एलर्जिक कंडीशन यानी क्या होता है, जैसे कि जुकाम हो जाना बच्चे को, आँख से पानी बह रहा है या नाक नाक बिल्कुल जाम हो गई है बच्चे की, सांस नहीं ले पा रहा है बच्चा ढंग से, या अगर कोई बड़ा भी है तो वो सांस नहीं ले पा रहा है, तो उन सब समस्याओं में इसका यूज़ हम कर सकते हैं। इसका डॉक्टर कभी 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 यूज़ जो है खुजली के अंदर भी कर लेता है या बच्चे को सर्दी जुकाम या छींक की ज़्यादा समस्या हो रही है उन स्थिति में भी डॉक्टर इसका यूज़ कर सकता है। अगर हम बात करें इसकी डोज़ के बारे में, तो इसकी डोज़ जो है ये देखो सिरप की डोज़ अलग हो सकती है और टैबलेट की भी डोज़ अलग हो सकती है और जो है आपके बच्चे की एज एंड वेट ये भी दोनों चीज़ अलग हो सकती है। अगर आपको बिल्कुल प्रॉपर डोज जाननी है तो आपको जो स्क्रीन पर नंबर दिख रहा है आप नीचे उस पर कांटेक्ट कर सकते हैं या नीचे कमेंट भी कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा। वैसे जनरली अगर हम बात करें सिरप के बारे में तो जनरली अगर कोई बच्चा डेढ़ या दो साल का है और उसको नाक बह रही है या सर्दी जुकाम है तो उसमें डॉक्टर लिखता क्या है कि उसके अंदर चार एम एल भी लिख सकता है या ढाई एम एल सुबह शाम भी लिख सकता है, वो डॉक्टर के ऊपर बात है। तो आप एक बार जब भी इस दवाई को लें एक बार पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लें एंड उसके बाद ही लें। मैंने आपको इसके यूज़ बता दिए, डोज बता दी एंड साइड इफ़ेक्ट बता दिए। साइड इफ़ेक्ट कोई इतने ज़्यादा नहीं है, वॉमिटिंग की सिचुएशन हो सकती है या हेडेक की सिचुएशन हो सकती है या बच्चे को कॉन्स्टिपेशन की समस्या भी हो सकती है। अगर इनमें से कोई भी आपको प्रॉब्लम दिखती है तो तुरंत आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लें एंड डॉक्टर आपको बता देगा कि क्या करना है। मैंने आपको डोज का बता ही दिया। अगर आपको बिल्कुल एक्यूरेट डोज जाननी है तो अपने बच्चे की एज एंड वेट कमेंट कर सकते हैं या मेरे को आप कॉल कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा। I hope you like this video. Thank you for watching this video.